ईपीएफओ संगठन से जुड़े आप सभी अभ्यर्थियों का देव PRYAGAM IAS DP IAS में स्वागत है। और आप भारत की सबसे दूसरी शानदार सेवा और दूसरे सबसे शानदार संगठन के साथ अगर जुड़ना चाहते हैं, तैयारी कर रहे हैं, तैयारी करना चाहते हैं, तो आज आप पूरी क्लास को देखिए। और ये क्लास आपकी ईपीएफओ के लिए है, एपीएफसी के इंटरव्यू की अपडेट न्यूज़ के साथ में है। और अपडेट न्यूज़ ये है कि एपीएफसी 2023 का साक्षात्कार 20 अप्रैल से शुरू हो सकता है। इसकी डेट लगभग कंफर्म मानी जा रही है। अप्रैल के अंतिम सप्ताह से आपका इंटरव्यू शुरू होगा, डेट लगभग कंफर्म है। इसलिए अब आपको अविलंब अपनी तैयारी को, अपनी रणनीति को आगे बढ़ देना है। और आज इस क्लास के साथ ही हम शुरू करेंगे, लेकिन कुछ खास न्यूज के साथ चर्चा करने के साथ आपके साथ आगे बढ़ते हैं। इस पूरी क्लास को, इंटरव्यू की इस क्लास को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले तो अगर आप ईपीएफओ संगठन में जाना चाह, जाना चाहते हैं, जो संसार का सबसे बड़ा सामाजिक सुरक्षा संगठन है, जिसकी बड़ी शानदार वैकेंसी 2024 में भी आने वाली है। नई वैकेंसी 2024 में रिलीज होगी जुलाई अगस्त में एपीएफसी और ईओ के लिए, एपीएफसी के लिए विशेष तौर पर रिलीज होगी। लेकिन अभी जो रिलीज हुई है वो कौन सी वैकेंसी है, वो है पर्सनल असिस्टेंट की है, जिसमें आपको सिंपल ग्रेजुएशन मांगा जाता है, साथ ही साथ टाइपिंग और शॉर्ट हैंड भी अगर आप जानते हैं तो इसके लिए पर्सनल असिस्टेंट के लिए 323 नए पद आए हैं, जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं तो आप ईपीएफओ संगठन में, अर्थात भारत के और विश्व के सबसे बड़े सामाजिक सुरक्षा संगठन में आप पर्सनल असिस्टेंट हो सकते हैं। ये पर्सनल असिस्टेंट किसके होते हैं? आप जो है उच्च अधिकारियों के जो है पर्सनल असिस्टेंट होते हैं, व्यक्तिगत सहायक होते हैं, जिसमें आपके एपीएफसी होते हैं, एपीएफसी के आप व्यक्तिगत सहायक होते हैं, आप जो है आरपीएफसी के व्यक्तिगत सहायक हो सकते हैं, यानी आप मुख्यालय में भी हो सकते हैं और आप क्षेत्रीय कार्यालय में हो सकते हैं। इन सभी जगहों पर आपकी नियुक्ति हो सकती है। तो बहुत शानदार पद आपके लिए आ गया है। ये पद आपके लिए है पर्सनल असिस्टेंट का है। 323 पद आए हैं। हमने आपको बीच में ही बताया था कि यूपी ईपीएफओ संगठन की जो गवर्निंग बॉडी है इसकी बैठक हुई, तो इस बैठक में नए पदों के सृजन करने के संबंध में अनुमति मांगी गई थी और इसके बारे में अनुमति दे दी गई है, जिसमें से पर्सनल असिस्टेंट के पद तो सृजित हो गए हैं और उसकी वैकेंसी भी निकाल दी गई यूपीएससी द्वारा। 7 मार्च से 27 मार्च तक ये फॉर्म आपको भरना है। आप इसको भर करके अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। दूसरी बात जो आप लोग लगातार कह रहे हैं, एपीएफसी 2024 की वैकेंसी पूरी संभावना है, क्या आना ही है जुलाई और अगस्त में, उसकी भी प्रिपरेशन आप शुरुआत कर दीजिए। हमारे भी बैचेज इसके लिए जल्दी शीघ्र शुरू हो रहे हैं, तो आप इस बैचेज के साथ जुड़ करके और आप अपनी नई वैकेंसी को भी आप शुरुआत कर सकते हैं। और आप जानते हैं कि आईएएस के बाद दूसरी सबसे शानदार सेवा होती है ये, जहां आप जिला मुख्यालयों में आप होते हैं और आप क्षेत्रीय स्तर पर कार्य कर रहे हो तो शानदार सेवा होती है। वो यूपीएससी में आईएएस और आईपीएस के बाद में अगर आप देखेंगे आईएएस, आईपीएस, आईएफएस और आईआरएस के बाद ये अच्छी सबसे महत्वपूर्ण सर्विसेज होती है जहां पर आपको जिला मुख्यालयों के साथ, आपको लोगों के साथ जुड़ करके और आपको सेवाएं देना होता है। एपीएफसी बहुत ही शानदार पद होता है। मतलब समझ लीजिए कि अगर आप आईएएस बनने से चूक गए हैं तो एपीएफसी बन करके आप उस सपने को पूरा कर सकते हैं। तो आप एपीएफसी की न्यू वैकेंसी के लिए आप अपनी प्रिपरेशन को भी आगे बढ़ाएं। नई वैकेंसी रिलीज हो सकती है, जुलाई अगस्त में हो सकती है। ये दो महत्वपूर्ण अपडेट्स न्यूज आपके साथ है। तीसरी सबसे महत्वपूर्ण जो अपडेट न्यूज है, इंतजार कर रहे हमारे उन भावी एपीएफसी के लिए है जो 2024 में सेलेक्ट होंगे। और आपको बताएं 20 अप्रैल के बाद, मैं पिछले क्लासेज में भी लगातार बताता रहा हूं कि अप्रैल के अंतिम सप्ताह में आपका इंटरव्यू प्रारंभ हो सकता है। तो इसके लिए भी बिल्कुल डेट सोचिए, क्योंकि अभी अभी हमारे कई स्टूडेंट इंटरव्यू दे करके आए हैं, एएलसी का इंटरव्यू दे करके आए हैं, उन लोगों ने भी इस चीज़ को जाना, क्योंकि वो लोग जो एएलसी का इंटरव्यू दिए हैं वो लोग इसमें भी अभ्यर्थी हैं, तो अभी तो उनका रिजल्ट भी आने वाला है, एएलसी का रिजल्ट भी उनका आ जाएगा, हो सकता है वो लोग सेलेक्ट भी हो जाएं, तो एक बड़ा जो है उन लोगों के लिए भी अच्छा रहेगा। साथ ही साथ ये भी है कि अब इस पर ही यूपीएससी, क्योंकि पैरेलल इंटरव्यू चल रहे हैं, सिविल सर्विसेज के साथ पैरेलल इंटरव्यू के चल रहे हैं। और आपको मैं ये भी बता दूं कि एएलसी के इंटरव्यू में उन्होंने एक्सपर्ट बोर्ड बनाया था, उसमें स्पेशलिस्ट आए हुए थे, उसमें स्पेशलिस्ट बैठे हुए थे, ठीक है। तो हम आगे चर्चा करेंगे क्या क्या प्रश्न पूछे गए हैं एएलसी के इंटरव्यू में, क्या क्या प्रश्न पूछे गए हैं, इस पर भी हम आपके साथ चर्चा करेंगे। उसमें लेबर लॉ से संबंधित कई प्रश्न पूछे गए हैं, जो बच्चों ने बताया वो आपके साथ हम शेयर करेंगे, आपके साथ चर्चा करेंगे। तो आपका एपीएफसी का जो साक्षात्कार है वो 20 अप्रैल से या 20 अप्रैल के आसपास शुरू हो सकता है। आपको अपनी स्ट्रेटजी को इसके साथ शुरू कर देना है, क्योंकि यूपीपीसीएस और समीक्षा अधिकारी जैसी परीक्षाएं स्थगित हो गई हैं, ठीक है। तो अब आप अपनी पूरी तैयारी किस पर रखें, आप एपीएफसी पर रखें। तो एपीएफसी का साक्षात्कार आपके लिए क्या है, आपको सफलता दिलाने का सबसे बेहतरीन जो है आपके पास एक विकल्प है। तो आप इसकी तैयारी तुरंत लग जाइए और हमारी इस क्लास के साथ आप, अगर आप अब तक एपीएफसी की हमारी इंटरव्यू की क्लास नहीं ज्वाइन किए हैं तो आपके पास अभी भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि हमारी नई क्लासेस नए स्क्रिप्ट के साथ, नई बुकलेट के साथ शुरू हो रही है। आप तत्काल हमारी इस क्लास के साथ जुड़ करके और अपने इस रेस को आगे बढ़ा सकते हैं। अगर आपने अब तक हमारी एपीएफसी के इंटरव्यू की क्लास को ज्वाइन नहीं किया है तो आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। आइए तत्काल आप DP IAS यूट्यूब चैनल और देव PRYAGAM IAS App को डाउनलोड करके और हमारी इस क्लास को जोड़ सकते हैं, जिसमें आपको दो क्लासेज मिलेगी, रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग क्लास मिलेगी प्लस आपको न्यू क्लासेज मिलेंगी, दोनों क्लासेज आप जोड़ सकते हैं। हाँ, आप लोग ढेर सारे लोग लगातार फोन कर रहे हैं, जानना भी चाह रहे हैं। आपके ईओ की भी स्क्रूटनी को शुरू किया गया है और उसका भी जो आपका जिनके जिनसे जिनके प्रश्न पत्रों में कुछ कमी होगी, हो सकता है 20 मार्च के आसपास आपको उसका भी नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आपको एक मौका मिल जाएगा कि ईओ एओ वाले जो अभ्यर्थी हैं उसमें के प्रश्न, उनके डैफ में जो समस्याएं रही उन समस्याओं को भी यहाँ पर भेज दिया जाएगा। ठीक है, तो एपीएफसी का डैफ जो आप लोगों ने भेजा था वो लगभग पूरा हो रहा है, उसकी डेट भी पूरी हो रही है और वो आपका अंतिम हो चुका है। ठीक है, तो आप अब एपीएफसी के इंटरव्यू के लिए अब आप लग जाएं, क्योंकि डैफ का स्क्रूटनी पूरी हो गई है। आप लोगों से जो कमियां थी वो भी आप लोगों ने भेज दिया है और वो भी अब अंतिम हो चुका है। इसलिए अब केवल और केवल आपके इंटरव्यू की अंतिम प्रक्रिया बची हुई है, जिसकी डेट 20 मार्च के बाद कभी भी घोषित कर दी जाएगी और लगभग 20 अप्रैल के बाद आपका इंटरव्यू शुरू हो जाएगा। तो बिल्कुल आप रेडी हो जाइए अपने इस इंटरव्यू के लिए। स्क्रूटनी भी आपकी ईओ की स्क्रूटनी का भी आपको डैफ तत्काल भेज दिया जाएगा, जिसमें कोई कमियां रही हैं उनका भी पूरा डिटेल आ जाएगा आपका 20 मार्च तक आने की पूरी संभावना है मित्रों। तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ है आपके लिए और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बड़ी अपडेट्स न्यूज़ है अब तक की। तो हम शुरुआत करते हैं आपके एपीएफसी इंटरव्यू के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। CURRENT AFFAIRS, देखिए आप देख रहे हैं एपीएफसी का इंटरव्यू प्रोग्राम और आते हैं इस इंटरव्यू प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। इसमें हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको इंटरव्यू में सफलता लेने के लिए आपको अपना लेबर ला आपको स्ट्रांग करना पड़ेगा। और एपीएफसी का जो आपका इंटरव्यू है, एपीएफसी और ईओ का जो साक्षात्कार है, इसमें हम बुकलेट वन के साथ डैफ आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है, हमने बहुत चर्चा की है डैफ के साथ। तो डैफ आपका पुनः आप रिवीजन कर लें, इसके साथ पुनः रिवीजन कर लें और उस पर हम आपका मॉक इंटरव्यू ले लेंगे और लगातार ले रहे हैं तो आप मॉक इंटरव्यू के लिए भी उसके लिए डैफ का पुनः रिवीजन कर लें। अब हम आपके बुकलेट, ये आपकी डैफ आप जानते हैं बुकलेट नंबर वन है। आज आप अपना पूरा डैफ निकालिए और उसमें जो कमियां रही उन कमियों को आप दूर कीजिए। हाँ, एक बात और है, आप CURRENT AFFAIRS के डेली मुद्दों के साथ हमारे एक स्पेशल प्रोग्राम हमारा जो शुरू हुआ है जिसमें हम समाचार पत्रों की एनालिसिस कर रहे हैं, उसको जरूर आप देख लीजिए, क्योंकि ये पूरा आपके लिए इंटरव्यू के लिए भी क्या है, रामबाण है। ठीक है, आपके इंटरव्यू के लिए हमारा न्यूज़पेपर का एनालिसिस और उसमें CURRENT AFFAIRS के सारे विषय और मुद्दे दिए जा रहे हैं, उसको भी आप देखते चलें। तो डैफ और ये आपका बुकलेट वन है, बुकलेट वन के साथ एक रिवाइज्ड बुकलेट भी हम आपको तत्काल दे रहे हैं। ठीक है, आपको पंद्रह तारीख के बाद रिवाइज्ड बुकलेट भी आपको मिल जाएगी। ठीक है, जिसमें कई नए प्रश्न उसमें शामिल होंगे। ठीक है, आपके यूपीएससी में पूछे गए नए प्रश्न उसमें शामिल होंगे। और बुकलेट दो पर अब आपको चर्चा करना है, सबसे ज्यादा आपको ध्यान देना है इसमें बुकलेट वन और बुकलेट तीन पर, यानी बुकलेट दो पर आपको ध्यान दे करके और बुकलेट तीन पर आपको करंट अफेयर्स पर आपको ध्यान देना है। बुकलेट तीन पर आपको करंट अफेयर्स पर ध्यान देना है। अभी जो एलसी का जो इंटरव्यू रहा, एलसी के इंटरव्यू में जो प्रश्न पूछा गया, बुकलेट दो पर आधारित ढेर सारे प्रश्न पूछे गए। बुकलेट एक पर तो रहता ही है, मतलब डैफ पर तो आपका रहता ही रहता है। बुकलेट दो पर आपके लेबर लॉ से जुड़े कई प्रश्न पूछे गए। इसमें पूछा गया तो हम लोग चर्चा करते हैं, उसी लेबर लॉ पर आते हैं, ठीक है, जहां जहां से आपसे प्रश्न पूछे गए हैं। पूछा गया कि ले, ए, जो है लेबर रिफॉर्म क्या है, ये प्रश्न पूछा गया, लेबर रिफॉर्म क्या है। तो यहाँ से प्रश्न आपका पूछा गया लेबर रिफॉर्म क्या है, श्रम सुधार क्या है, ठीक है, श्रम सुधार, इसमें आने वाली समस्याएं क्या क्या हैं। इसमें जो प्रश्न पूछा गया क्या है, समस्याएं क्या हैं, राज्यों की मांगे क्या हैं, श्रमिक संघों की मांगे क्या हैं। तो यहां से ढेर सारे प्रश्न इस तरीके से पूछे गए, ठीक है। लेबर रिफॉर्म से प्रश्न पूछे गए हैं। आपको लेबर रिफॉर्म्स और लेबर लॉज को आपको स्ट्रांग करना है। लेबर लॉज आपका क्या होना चाहिए, अच्छा यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। आप वहीं से अपनी शुरुआत यहाँ से कर दीजिए। डैप तो ऑलरेडी आपका तैयार ही है, डैप से जुड़े हुए प्रश्न, लेकिन आपको शुरुआत कहाँ से कर देना है, लेबर रिफॉर्म से आपको शुरुआत कर देना है। हम लोग यहीं से अपनी शुरुआत कर देते हैं, ठीक है। तो इंटरव्यू में आप अभी जो लोग क्लास कर चुके हैं वो तुरंत अपने लेबर रिफॉर्म को उठाएं और लास्ट को उठाएं, बुकलेट नंबर दो को खोलें। बुकलेट नंबर दो से जुड़े जो प्रश्न उन पर हम लोग लगातार चर्चा करने के चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। देखिए ये क्लासेज आपकी अभी ऑनलाइन चल रही है, अभी ऑनलाइन चलेगी। ऑफलाइन क्लासेज आपकी आ, जो है एक दो दिन के अंदर ऑफलाइन क्लासेज के बारे में भी हम आपको सूचना दे देंगे, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपके साथ। तो अभी आप शुरुआत करेंगे कहाँ से, अपने लेबर कोड पर शुरुआत करेंगे, लेबर लॉज पर शुरुआत करेंगे, लेबर रिफॉर्म पर शुरुआत करेंगे और लेबर से जुड़ी योजनाओं की शुरुआत करेंगे। अभी आपकी शुरुआत यहाँ से हो रही है। सबके बारे में हम क्रमशः आकर के लेकर के चल रहे हैं। करंट अफेयर्स पर भी हम तत्काल शुरुआत कर दे रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको आज से ही प्राप्त होना प्रारंभ, ये सब आपको ऐप पर मिलेगा, देव PRYAGAM IAS app पर मिलेगा। कुछ चीज़ें आपको DP IAS यूट्यूब चैनल पर भी मिलेगी। इसलिए ऐसे लोग जो अब तक नहीं जुड़े हैं वो इस क्लास के साथ जुड़ करके और ऐप को डाउनलोड कर लें। साथ ही साथ DP IAS यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको चीज़ें यहाँ पर भी मिलती रहें और ऐप पर भी आपको चीज़ें मिलती रहें। तो मित्रों ये क्लास और ये अपडेट्स आपके साथ है, इस अपडेशन के साथ आप जुड़े रहें DP IAS के साथ, DEV PRYAGAM के साथ, और उठा लीजिए अपने इंटरव्यू के उस ब्रह्मास्त्र को जो आपने तैयार किया है, और अब हमारे साथ आप उस ब्रह्मास्त्र का उपयोग करना सीखना शुरू कर दीजिए मॉक इंटरव्यू के माध्यम से और अपने इस आंसर देने की कला के माध्यम से। तो इस ब्रह्मास्त्र का प्रयोग उठाइए और शुरू कर दीजिए आज और अभी से। चलिए शुरू कीजिए आज से ही। क्या है लेबर रिफॉर्म, क्या है लेबर रिफॉर्म के बारे में 10 शब्दों में आप बताइए, संक्षिप्त में आप आंसर दीजिए, क्या है लेबर रिफॉर्म। ठीक है, यहीं से शुरुआत कर रहे हैं आज की क्लास को, इससे हम लोग आगे बढ़ाते हैं।